बीएसटीसी 2019 से जुड़े समस्त साथियों को नमस्कार। बंधुओं, आपका परिणाम जारी हो चुका है। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि अब सबसे पहले आप अपना परिणाम कैसे देखें कि आपको कॉलेज का अलॉटमेंट हुआ है या नहीं हुआ है। इसके बाद में आपको फीस ऑनलाइन भरनी है या चालान से। इसी के साथ रिपोर्टिंग कराते वक्त आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, इसी के साथ क्या कॉलेज में अतिरिक्त कोई फीस आपसे ली जाएगी, इसके विषय में आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। यदि आप इन संपूर्ण जानकारी को जानना चाहते हैं तो जुड़े रहिए आज इस वीडियो के साथ में अंत तक। और यदि हमारे चैनल पर पहले बार विजिट कर रहे हैं तो इस प्रकार की तमाम अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो साथियों, हम बताते हैं आपको सबसे पहले तो बीएसटीसी वेबसाइट पर जाकर के आपको डाउनलोड कॉलेज अलॉटमेंट लेटर पर क्लिक करना है। ये फर्स्ट राउंड का जो अलॉटमेंट लेटर है, इसमें यदि आप जनरल से हैं तो जनरल, संस्कृत से हैं तो संस्कृत, या फिर अल्पसंख्यक से हैं तो अल्पसंख्यक पर क्लिक करके आप अपना कॉलेज अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करें। यदि आपको कॉलेज का अलॉटमेंट हुआ है तो वहाँ आपको अपने कॉलेज का नाम दिखाई दे जाएगा। हो सकता है कई बार सर्वर मिस्टेक से आपको सीधा चालान दिखाई दे तो आपको सीधा चालान जनरेट नहीं करना है, कुछ टाइम के लिए वेट करें, आपके लिए कॉलेज अलॉटमेंट लेटर भी आ जाएगा। कॉलेज अलॉटमेंट हो जाने के बाद में हो जाने के बाद में अब आपको यह चेक करना है कि अब आप फीस ऑनलाइन भरें या आईसीआई बैंक की ब्रांच में जाकर के। तो साथियों, सबसे सेफ तो आपके लिए यही है कि आप ऑफलाइन चालान डाउनलोड करके और आईसीआईसीआई बैंक की किसी भी शाखा में जाकर के और वहां पर अपनी फीस को जमा करें। यदि ऑनलाइन भी भरते हैं तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, लेकिन कई बार क्या होता है कि ऑनलाइन फीस जमा तो हो जाती है और बैंक से पैसे डिडक्ट हो जाते हैं, लेकिन आपकी रिसिप्ट नहीं आ पाती है। तो इसमें थोड़ा टाइम लगता है, उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना होता है। लेकिन फिर भी आपके लिए सबसे सेफ यही है कि आप ऑफलाइन चालान डाउनलोड करके और इसके बाद में बैंक की ब्रांच में जा करके और फिर फीस को डिपॉजिट करें। fees deposit करने के बाद में आपको सीधा कॉलेज में रिपोर्टिंग के लिए जाना है। रिपोर्टिंग में जाते वक्त आपको इन दस्तावेजों की आवश्यकता होगी। इनमें आपको थोड़ा सा बता देते हैं, आपको शुल्क का चालान की, की मूल और तीन फोटोकॉपी, प्रत्येक डॉक्यूमेंट की आपको तीन तीन फोटोकॉपी की आवश्यकता होगी। इनमें आवेदन पत्र जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, कॉलेज आवंटन पत्र, बारहवीं और दसवीं की आपकी मूल अंक तालिका, आपकी ओरिजिनल जो टीसी है, आधार कार्ड, बैंक की पासबुक की फोटोकॉपी, पासपोर्ट साइज चार फोटो और जाति प्रमाण पत्र। इसी के साथ में आपको आवश्यकता होगी आपके मूल निवास प्रमाण पत्र की, आय प्रमाण पत्र, विकलांगता प्रमाण पत्र, तलाकशुदा विधवा परित्यक्ता होने की स्थिति में उसका प्रमाण पत्र और इनकी प्रत्येक की तीन तीन फोटोकॉपी आपको आवश्यकता होगी। एक बार इन डॉक्यूमेंट्स को आप एक बार इस चेक लिस्ट से मिलान जरूर कर लें। इनमें आप अच्छी तरह से समझ लें आपके आवेदक की घोषणा अर्थात आपका application form, secondary senior secondary की अंक तालिका, मूल निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी का प्रमाण पत्र, यदि ओबीसी एमबीसी से है तो एक साल से ज़्यादा पुराना आपका प्रमाण पत्र नहीं होना चाहिए। यदि विकलांग है तो विकलांगता का प्रमाण पत्र, साथ में विधवा महिला की स्थिति में मृत्यु का प्रमाण पत्र अपने पति की और पुनर्विवाह नहीं करने का शपथ पत्र जो नोटरी से प्रमाणित हो, तलाकशुदा परित्यक्ता महिला को न्यायालय द्वारा जारी डिक्री की प्रमाणित प्रतिलिपि, पुनर्विवाह नहीं करने का शपथ पत्र जो नोटरी से प्रमाणित हो, भूतपूर्व सैनिक के आश्रित का प्रमाण पत्र, टाडा सहरिया महरिया से संबंधित प्रमाण पत्र और महाविद्यालय आवंटन की प्रति, ये डॉक्यूमेंट आपके लिए रिपोर्टिंग के वक्त बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। इसी के साथ आपको बता दें, कॉलेज वाले हो सकता है आपसे तीन से पाँच हज़ार रुपये की अतिरिक्त फीस और वसूल कर सकते हैं। इसमें वो फीस की लेते हैं जो उसका कारण होता है, वो आपको बुक्स देंगे, कॉलेज आईडी देंगे, ड्रेस इत्यादि के कुछ अतिरिक्त पैसे वो आपसे वसूल कर सकते हैं। तो आप कम से कम पाँच हज़ार रुपये कॉलेज में लेकर के आवश्यक रूप से जावें। तो जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट की लिस्ट है, हम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर इसकी पीडीएफ उपलब्ध करा देंगे। वहाँ आपसे जाकर इन इनको आराम से चेक कर सकते हैं इन डॉक्यूमेंट्स को और देख सकते हैं कि आपके लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अनिवार्य हैं। तो इसके लिए आप हमारे टेलीग्राम जो चैनल है उसको सब्सक्राइब अवश्य कर लें। इसके लिए आपको प्ले स्टोर से टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करना होगा। इसके बाद आप नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके और इनकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो साथियों, इस सीरीज की और आगे वाली जो वीडियो उनमें हम आपको बताएंगे कि आपकी जो अतिरिक्त फीस और क्या-क्या है, उसकी डिटेल क्या है, स्कॉलरशिप के लिए आप किस प्रकार से और कब अप्लाई करें, आपका बीएसटीसी का सिलेबस क्या है और इसके अतिरिक्त फाइनल टीपी, टीपी के लिए एक और स्कूल इंटर्नशिप में जाने के लिए आपको डायरी कैसे मेंटेन करनी है, इससे जुड़े रहने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे इस GYANDHARA HARSOLI चैनल के साथ में। और यदि किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथियों, हो सकता है आपकी कमेंट का रिप्लाई नहीं हो, लेकिन हम प्रत्येक आपकी कमेंट को रीड करते हैं और उसके आधार पर आपकी प्रॉब्लम सॉल्यूशन वीडियो ज़रूर बनाते हैं। तो साथियों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार।
सब्सक्राइब कीजिए GYANDHARA HARSOLI चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियोज आपको सबसे पहले मिले।